आज हमारा जी टॉपिक है वो सेकंड येर का नावल है गुडबाय मेस्टर जिर्स तो उस हवाले से आज इंट्रोड़क्टरी लेक्चर है हमारा कि ये नावल बेसिकली है तो ये आज फस्ट लेक्चर है इंट्रोड़क्शन डू गुडबाय मिस्टर जी नावल इस नावल इजे बैसिकली रिटन बाए जेम्स हिल्टन सबसे पहले हम जेम्स हिल्टन के बारे में जानते हैं कि हूँ आज मिस्टर जेम्स हिल्टन इस नावल का जो राइटर है वो जेम्स हिल्टन है he was born in 1900 1900 में वो पैदा हुआ and died in 1984 54 और उसकी 1954 में जो है वो death का जिकर है he was an English novelist वो एक English जो था वो novelist था and he also wrote some screenplays याई इसने कुछ plays बगरा भी लेके he was also a renowned journalist and commentator तो ये थोड़ा सा आपको लोगों ने इसको जहन में रखना है इसमें ज्यादा detail में जाने की ज़रूद नहीं अब चलते हैं ये novel basically है क्या introduction to Mr. Chips तो Goodbye Mr. Chips is a biographical novel ये basically एक story है it is a life story of an ideal teacher ये ऐसे एक ideal teacher की कहानी है who had devoted entirely himself to the cause of education and the betterment of his students कि जिसने अपने आपको मुकमल तोर पे वक्फ कर दिया तालीम के लिए और अपने जो students थे उनकी बेतरी के लिए this novel appeared in 1934 ये novel जो था basically इसको आप लोगने जहें में रखना है ठीक है ये publish इसकी date कब है तो ये 1934 ये 1934 में इस novel को जो है वो publish किया गया this novel was written only in four days चार दिनों में इस novel को जो है वो लिखा गया है ठीक है this novel was dramatized and films as well means कि इस novel के उपर drama वगरा भी बना है और film वगरा भी बनी हुई है नीचे अगर आप आए तो ये की important line लिखी हुई है this novel was so popular कि ये novel इतना popular था जब ये publish हुआ that 1500 copies were sold on the day when it was first published into book form यानि जब उसे इस novel को किताबी शकल में जो है वो publish किया गया तो पहले इन ही 1500 copies जो थी 1500 copies were sold यानि 1500 copies जो थी इस novel की वो बिक चुकी थी जिस दिन इस novel को जो है वो किताबी in book form में जो है इसको publish किया गया next अगर हम थोड़ा से इसके introduction पर मजीद जाएं इसके थोड़ा सा background की तरफ कि इस novel was presented on radio in 1936 यही 1934 में जो था इसको publish किया गया और 1936 नहीं पबिश होने के दो साल के बाद इस novel को radio के ओपर present किया गया and in 1938 1938 1938 में it was presented on stage stage की ओपर जो है इसको perform किया गया and the very next year in 1939 first movie was made on it 1949 1939 में इसी नावल के ओपर first movie बनी and in 1969 और 1969 में second movie was made on this novel इसी नावल के ओपर दूसरी movie बनी ठीक है तो अब इसकी popularity का हम लोग यहां से अंदादा लगा सकते हैं कि चांद इक सालों में कि 1934 में इसको publish किया गया और 1936 में इस नावल को रेडियो के ओपर present कर दिया गया और दो साल बाद इसको stage की ओपर जा drama के तौर पर विपेश कर दिया गया और the very next year इसके ओपर movie भी बन गी और फिर एक आम ही भी खतम नहीं हुआ बलके 30 साल के बाद दोबारा फिर जो है 1969 में इस पर दोबारा एक movie बनी and the very important point 1984 में BBC presented this novel in a form of series इसको series की form में जो है वो BBC ने present किया पेश किया अभी हाल ही में वो बता रहा है कि 1910 में sorry 2010 में this novel was presented in the form of TV series कि 2010 में इस novel को जो है वो TV series के ओपर यह निए TV के ओपर जो हो present किया गया in the form of series तो यहां से हम लोग इस नावर की popularity का अंदाजा लगा सकते हैं अब basically यह जो story है यह Mr. Chips के वाले से है कि Mr. Chips एक इदारा जिसका नाम Brookfield है वो वहां पर almost 48 साल सर करता है 48 साल जो है वो पढ़ाता है ठीक है आगे next चलके हम dates भी इसको discuss कर लेंगे कि वो एक इदारा जिसका नाम Brookfield है वहां पर जो है वो 48 साल जो है वो पढ़ाता है अब different की different perceptions है ठीक है कुछ लोगों का यह मानना है कि जो Mr. Chips का character है ठीक है अब character के basically हवाले के character के हवाले से लोगों की different opinions है कुछ लोगों का कहना यह है कि Mr. Chips का जो character है यह basically James Hilton खुद है ठीक है तो इसमें different लोगों की opinions है हम इसको one by one discuss कर लेते हैं critics gave different opinions about the creation of this novel कि इस novel की creation के हवाले से जो critics थे उन्होंने different opinions दी पहली राह इसमें क्या है according to some people कुछ लोगों का ये कहना है this novel was written in the background of the lay school ये एक इदारे का नाम है ठीक है the lay school where Hilton himself had been teaching from 1915 to 1918 ठीक है यनि कुछ लोगों का ये मानना है कि Mr. Chips का जो character वो basically कौन है James Hilton खुद है ठीक हो गया James Hilton जो है वो खुद है और वो कहां पर पढ़ाता था हिल्टन ये इस school में दाले स्कूल में और इसने कतने साल पढ़ाया तीन साल और उसने अपनी आप पीती जो है वो इस novel में लिखी ये एक जो है वो गुरू का कहना है ठीक है ये number one जो point है ये कुछ लोगों का ये मानना है कि Mr. Chips का character वो खुद जो है वो Hilton And the second opinion is there According to some people Mr. Chips was the father of Hilton कुछ लोगों का ये मानना है कि Mr. Chips का जो करदार है वो हिल्टन का वालिद था वो क्या था वो वो थी हेड मास्टर आड जी चैपलेंड स्कूल ये इस इदाने में वो हेड मास्टर रहा काफी अरसे तक और इस बन्याद पर जो है वो उसने अपने वालिद की कहानी जो है वो तखलीक कर दी है Mr. Chips के करदार में ये कुछ लोगों का कहना था And the third opinion is there This is more valid opinion इसको जो है वो जो है वो जो है वो जो है वो ज्यादा valid तसावर किया जाते According to some people The character of Mr. Chips वाज़ी पिक्चर ओफ Mr. W.H. William Henry Belger Knight ठीक हो गया ये एक character है कुछ लोगों का ये मानना है कि Mr. Chips का जो करदार है वो किसकी बेसिकली तस्वीर है W.H. Belger Knight अब ये Belger Knight कौन था He had been teaching in the lay school ये इसी school में ये जो उपर हम लोग पॉइंट बढ़कर रहे है पॉइंट नमर वन इसी school में पढ़ाता रहा है From 1900 to 1930 यनि 30 साल जो है वो उसने इसी school में पढ़ाया He spent his last days in the same way as Mr. Chips has spent अब ये जो जो opinion है लोगों के क्यो बेलेड मानी जाती है क्योंकि जो Belger Knight इसने 30 साल जो है वो बेलेड स्कूल में पढ़ाया है और चूंकि और इसकी जो आखरी आयाम थे वो भी इसी तरह ही गुज़रे जैसे के Mr. Chips ने अपनी आखरी आयाम ब्रुक फिल्ड जो इंस्टिटूट था जहां पर उसने 48 साल पढ़ाया है वहाँ पर गुज़रे ठीक है मैं गिन भी इस बात को रिपीट करता हूँ कि इस पॉइंट को इसलिए वेलेड तस्वर किया जाता है कि Belger Knight ने अपने आखरी आयाम अपनी जिन्दगी के आखरी लास डेज इसी तरह से गुज़रे जिस तरह के Mr. Chips ने ब्रुक्फिल में गुज़रे तो लहाज़ इस उपीनिन को ज्यादा वेलेड इसलिए भी तस्वर किया जाता है और पहला जो पॉइंट डिसकस किया क्योंकि इसने 30-30 एधारे में पढ़ाया तो लहाज़ा मुम्किन है कि यह वही करक्टर है जिसको जो है नावल लिख दिया हो और हमने पढ़कर आया है कि इस नावल को जैसे सिर्फ चार दिनों के अंदर जैवा पॉब्लिश जो है वो लिखा तो ये तीन डिफरेंट ऑपिनिन्स जो है वो तसावर की जाती है लेकिन किसी भी जो है वो उपिनिन को वैलिट मोस्ट वैलिट और कंफर्म तसावर नहीं किया जाता हम लोग इसको बस जैन में रख सकते हैं कि मुम्किन है कि जेम्स हिल्टन खुद हो सकता है मिस्टर चिप्स यह मिस्टर चिप्स जो था वो हिल्टन का बाप था और नमबर थ्री पाइंट बेलगर नाई के हवाले से जो हम लोग ने डिसकोस किया अब बिसिकली यह स्टूरी है क्या हम मिस्टर चिप्स की प्रोफाइल हम लोग डिसकोस करते हैं कि मिस्टर चिप्स जो था वो 1848 में पैदा हुआ लेकिन हमें नावल में उसने नहीं बताया हिल्टर ने नहीं बताया कि यह कहां पे पैदा हुआ चिप्स ने जो था वो बिसिकली कैंबरिज इनिवस्टी से तालीम असल की और जॉइन ब्रुक फिल्ड अपनी तालीम अकमल करने के बाद उसने एक साल मेलबरी स्कूल में पढ़ाया था यहां पे एक और पॉइंट आपके सामने आजेगा कि एक साल उसने मेलबरी स्कूल में पढ़ाया था गालबन 1869 यानि जॉइन ब्रुक फिल्ड यह ब्रुक फिल्ड का नाम आप लोगों ने जहें में रखना है यह इंस्टिटूट है जहाँ पर वो अटाली साल पढ़ाएगा यहनि कि सारी उसकी जिन्दगी जो है वो इसी स्कूल में दिखाएगी यह नावल में तो बुर्कफिल्ड इस इदारे का नाम है तो यहाँ पर लिखावा जोईन बुर्कफिल्ड के मिसेचिफ्स ने बुर्कफिल्ड को कब जोईन किया अठारा से सतर में और यहाँ पर आने से पहले उसने एक साल मेलबदी स्कूल में गुजारा 1869 में वहाँ पर बढ़ाता रहा और 1870 में यहाँ पर आगा बुर्कफिल्ड अब यहाँ पर important points पहले डिसकस कर लेते हैं acting head first time 1870 में यह बुर्कफिल्ड को जोईन कर लिया इसने बुर्कफिल्ड वाइन करने के वक्त यहाँ का headmaster वो आगे हम लोग डिसकस कर लेंगे acting head यहाँ का आरजी तोर पर जिसे हम बोलते है headmaster 1900 में बना यह पहली मर्तबा यहाँ का acting head बना और पहली इसकी retirement जो है 1913 में 65 साल के उमर में 1913 में मिस्टर चिप्स बिमार हो गया था जिस वज़ा से इसने retirement ले ले लेकिन दोबारा फिर 1916 में 1916 में याद रखना है joining इसकी काब है 1870 की और अब हम कौन सी एर की बात करें 1916 1916 में यह रिटायर होने के 3 साल के बाद वो दोबारा फिर बुक्फिल्ड को जोईन कर लेता है उस वक्त के हेड मास्टर जिसका नाम चेटर्स है उसकी दर्खास के उपर मिस्सर चिप्स दोबारा जो था उसकूल को जोईन कर लेता है और 1917 में दोबारा फिर इसको acting head बना दिया जाता है आरजी तोर पर और फाइनली फिर ये अपनी retirement ले ले लेता है 1918 में नमबर 11, 1918 में ये अपनी retirement लास ले लेता है अब अगर हम लोग यहां पर years total count करें 1870 से लेकर 1918 तक almost 48 years मनते हैं 48 साल जो है वो इसने यहां पे गुजारे और इसके death का जिकर क्या है He died in 1933 at the age of 85 85 साल की उमर में इसके death होती है 1933 में तो आप लोग ने इसका थोड़ से profile देन में रखना है कि He was born in 1848 48 में जो है वो इसकी date of birth है और इसकी death का बहर 1933 में 85 at the age of 85 85 साल की उमर में 85 जो एज में जो था है इसकी death होती है तो अब अगर हम थोड़ा सा इसको आगे लेकर चलें merit life के हवाले से discuss करें ठीक है ये तो उसकी स्कूल की life होगी है जो पीछ हम लोग स्लाइड डिसकस की है ये तो स्कूल की उसकी सारी life है कि स्कूल में उसने जो है किस तरह से गुजारा कब जोईंग किया ठीक है अब एज़ा हम लोग अगर हम लोग टीचर के तो और यहां पर डिसकस करें तो एज़ा टीचर वो कोई अच्छा एक नहीं था उसमें हमेशा discipline का problem लाए उससे class control नहीं होती थी मजीद उसका लिबास जो था वो इतना अच्छा नहीं था अब आप लोग गौर कर रहे होंगे कि यहां पर इतना लंबा अर्सा पढ़ाने के बावजूद भी उसे पर्मनेंट हेड मास्टर नहीं बनाया गया दो मरतबा उसे acting हेड बनाया गया यहां पर अगर आप लोग देखें acting हेड मास्टर 1900 में बनाया गया और दूसरी मरतबा acting हेड अगें 1917 में से बनाया गया दो मरतबा से acting हेड बनाया गया लेकिन उसे कभी भी पर्मनेंट हेड मास्टर नहीं बनाया गया उसकी वज़ा यह थी कि उसमें discipline के problem थे class में उसका problem था कि class उसे control नहीं होती थी मजीद कि उसका लिबास का भी मसला था और number third point कि उसकी जो परहाने का अंदास साथ के pronunciation जो थी वो भी गलत थी यह वो चांदेक मसायल थी जिस वज़ा से उसे कभी भी permanent headmaster नहीं बनाया गया गो कि जब वो रिटार होने वाला था तो उसे permanent headmaster की offer की जाती थी लेकिन वो जो है वो उसके मतलब अब वो बेमार रहने लगा था जिस वज़ए से उसने इंकार कर दिया कि मैंने यह permanent headmaster नहीं बना तो यह वज़ुहात थी और 1869 में जब उसने मेलबरी स्कूल छोड़ा तो वहां पर भी इसके वही मसले मसायल थे कि लास में उसके discipline का problem था तो as a teacher अगर हम लोग गें तो उसमें drawbacks थे कुछ, equidressing का problem और दूसरा pronunciation का और उसके बार discipline का भी problem married life है वाले से discuss करें इसकी जाती जिन्दगी की बात करें तो हमें एक और character यहां पे मिलेगा Catherine जो कि उसकी wife के तौर पर हमें दिखाया गया है 1869 में ये एक जगा है जिसका नाम है the lake district ये इस जगा पे जाता है और वहां तो उसकी मुलागात Catherine से होती है 1866 में और इसी साल जो है इनके शादी हो जाती है लेकिन दो साल के बाद दो साल के बाद Catherine की inner child birth case बच्चे को पेदाश देते हुए उसकी लिए वो वफात हो जाती है 1898 में 1896 में इनके शादी होती है और 1898 ये दो साल के बाद Catherine की death हो जाती है inner child birth case और ये आप लोग ने जहें में रखना है कि जब उसकी शादी ये थी तो मिस्टर चिपस की उमर किया थी 48 इवाज अबो 48 और Catherine की 25 साल उमर थी नजराती तोर पर दोनों में बड़ा एक्तलाफ था जो Catherine थी वो बड़ी अजाग ख्याल थी और मिस्टर चिपस जो था वो बड़ा तंग नजरी के तोर पर हमें दिखाया गया है वो ब्रॉड मांडिन नहीं था और ये डिफरिंस अफ उपिनियन में जारी रहती है ठीक है लेकिन दो साल के बाद जब Catherine की डेथ होती है तो फिर जो है वो मिस्टर चिपस अपने पुराने खियालाप पर वापस आजाते है Served Under Food Heads हमें इन नावल में दिखाया गया चार हेड़ मास्टर का जिकर आएगा इस नावल में यनि 1870 में जब Mr. Chips ने ब्रॉप फिल्ड को जोईन किया और 1918 में इसकी डेथ होती है ये लेफ्ट कर देता है ब्रॉप फिल्ड इंस्टिटूट को तो इस तोरान चार हेड़ मास्टर आते हैं Weatherby Weatherby जो था ये पहला हेड़ मास्टर था He interviewed Chips in July 1870 यनि जिस दिन Mr. Chips ने ब्रॉप फिल्ड को जोईन किया था तो यही वो बंदा था जिसने Weatherby वो ही बंदा था जिसने Mr. Chips का इंटर्व्यू लिया था बट ही डाइड बिफोर जिपस पूट बिगन इस फर्स तम लेकिन उसी साल ही Weatherby की टेथ हो जाती है उसी साल ही Weatherby की टेथ हो जाती है और 1870 में दूसरा हेड़ मास्टर आता है जिसका नाम है मेल्टरम मेल्टरम जो था वो 30 साल हेड़ मास्टर रहता है बुर्ग फील्ड में 1870 से लेकर 1900 तक यह जो हैं वो हेड़ मास्टर रहता है और 1900 में तीसरा हेड़ मास्टर आएगा रौल्स्टरन 1900 से लेकर 1911 तक और नमबर फोर जो था वो चैट्रिस 1911 से लेकर 1917 तक आप लोगों ने ये चारों जो headmasters हैं के नाम जेन में रखने हैं examination point of view से लाजमन एक से दू headmasters को टच करते हैं जिनके बारे में सवालाद आते हैं तो आपको लाजमन पता होना चाहिए मसलिम वैदरवाई के हवाले से important point क्या है कि वो पहला बंदा था जिसने इसका interview किया जब मिस्टर चिफ्स ने ब्रुक फिल्ड को जोइंड किया और मेर्डरम के हवाले से important बात ये कि मिस्टर चिफ्स के साथ तालुकात बहुत अच्छे थे और रालस्टन जो है ये भी बड़ा डिसकस करेंगी चप्टर नमबर 9, 10, 11, 12 में ये आजेगा तो नमबर 4 चैटर इसके साथ भी मिस्टर चिफ्स के तालुकात बड़े इच्छे थे और मिस्टर चिफ्स ने इसके साथ बड़ा अच्छा वक्त गुजारा और इसी के कहने पर मिस्टर चिफ्स ने अपनी लेनी है और उवराल खुलासा हम लोग ने डिसकस किया मिशादा नेक्स लेक्शन में चैप्टर नमबर 1 की तरह चलेंगे और important details के साथ साथ question answer भी हम लोग डिसकस करेंगे उमीद है कि आप लोगों को आज जो introductory lecture है इसमें कुछ key points आपको समझ में आजेंगे थैंक जी अलाफिस